Examngs को manage करने के लिए सबसे पहले आप exam की MansTS को बनाते हैं。 सबसे पहले काम आपका है Language को बनाना, Language हम लोग आपको by default provide करते हैं, Language आपको बनाना नहीं है. Number 2, आप subjects बनाते हैं या subjects आपके academic year के subject से independent है अलग है. आप अपने अनुसार कई सारे subjects बना सकते हैं. झाल